Hello students, today we will be studying about subject, math class, LKG Students, today is date 18 of May 2020 आज हम आपको after, before, between की मैंने कुछ knowledge आपको दी थी ठीक है students, बट आज हम आपको सिर्फ before के बारे में समझाएंगे Before क्या है, देखें students, हमने आपको इस समझाने के लिए कुछ helping numbers दिये हुए हैं जिनकी help से आप before fill कर लेंगे Before मतलब क्या होता है पहले, क्या होता है students पहले और after मतलब बात को तो आज हम आपको फिर्स्ट एक चीज समझाएंगे before Before मतलब आप इस number के पहले का देखें जैसे हमने आपको numbers देदी है 3, 5, 8, 9, 11, 2, 1, 4 ऐसे number देदी हैं पिर इनके आगे dash लगा हुआ है आपको fill करना है कि इसमें क्या आएगा तो देखें 3 दिया है, यह number की यह आपका help box है इससे आप क्या करेंगे help ले सकते है जैसे 3, 3 के पहले क्या आता है यह देखें 3 बना, 3 के पहले क्या आता है 2, तो यहाँ पे हमने 2 fill कर दिया इसी तरह 5, 5 के पहले क्या आएगा 4, 4 है ना, इसी तरह हमने 4 fill कर दिया next, 8, 8 के पहले क्या आजाएगा 7, ठीक, next, इसी तरह 9, 9 के पहले क्या आता है 8, यह 9 बना हुआ है, 9 के पहले क्या आया है 8 आया है, इससे आपको help मिल रही है next 11 11 के पहले क्या आया है 10 क्या आया है 10 ठीक है next 2 2 के पहले क्या आया है 1 ठीक और 1 1 के पहले तो कुछ नहीं आता है तो 1 के पहले देखे मैंने helping box में दिया है 0 तो 1 के पहले क्या आ गया 0 आ गया 3 3 के पहले 2 आ गया Okay students, यह आपको समझ में आ गया, अब आपको यह मैंने class work में करवा दिया है, ठीक है, अब आपका homework है, कि आपको यह आपका homework दिया हुआ है, आप कुछ numbers दे दिये हैं मैंने, और आप इसके आगे dash लगा दिया, और आपको इसके before लिखना है, before means पहले, before means पहले, अगर आपको आती है counting, तो आप अपने आप भी करने की कोशिश करिएगा, नहीं आती है, तो आप को learn करके, फिर यह help box दिये है, helping box में number दिये, इनकी help से करिए, जैसे 3, 3 के पहले, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, इसके पहले क्या आया, तो इसके पहले क्या आया, तो इसके जो भी work है, इसको need and clean करिए, इसको समझने की कोशिश करिए, कि हमारे जो है after, before and between, तो before means क्या हो जाता है, पहले, before means पहले, तो आपसे जो number दिये, उनके पहले का आपको number यहाँ पे लिखना है, okay students, thank you, have a nice day.